हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? आज मैं फिर हाजिर हूं crypto की मार्केट के फुल एनालिसिस के साथ। और पिछली दफ़ा हमने कहा था कि crypto मार्केट क्रैश करेगी। अगर आप हमारा पिछला थंबनेल भी देखें तो क्या crypto मार्केट क्रैश करेगी, तो उसके आगे सवालिया निशान था। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, अगर आप देखें आप crypto की मार्केट की प्राइस, तो crypto की मार्केट काफ़ी ज़्यादा क्रैश हुई है। अभी मैं चार्ट पर जाके आपको दिखाऊंगा। और वो डायरेक्टली crypto की मार्केट उनतीस हज़ार से उठ के पच्चीस हज़ार पर आ चुकी है। इस टाइम छब्बीस हज़ार समथिंग प्राइस चल रही है। क्या crypto की मार्केट आने वाले दिनों में मज़ीद गिरेगी और क्या जब btc गिरता है तो उसके साथ बाकी कॉइन्स भी गिरते हैं? ऑफ कोर्स लाइक अथीरियम है और बाकी जितने भी कॉइन्स हैं आपको पता ही है वो btc से ही मूव लेते हैं। हमने क्यों कहा था कि crypto क्रैश करेगा और btc क्रैश करेगा, उसके पीछे क्या एविडेंस थे और उसका क्या बना और क्या मज़ीद अब btc मज़ीद क्रैश करेगा या नहीं, उसके बारे में मैं इंशाल्लाह फुल डिटेल बताऊंगा। आने वाले दिनों में कौन कौन से टेक्निकल, कौन कौन से सेंटीमेंट और कौन कौन से फंडामेंटल ऐसे पॉइंट ऑफ व्यू हैं जिनकी वजह से crypto की मार्केट बिग मूव कर सकती है, या फिर दूसरे लफ्ज़ों में कि मार्केट अगर वापस रिवर्स होती है या फिर मार्केट स्टेबल हो जाती है, साइडवे हो जाती है, तो कौन सी ऐसी वजूहात हैं जिनके डेवलप होने की वजह से मार्केट ये करेगी। तो इसको हम बड़ी डिटेल के साथ देखेंगे इंशाल्लाह। और ए, एक चीज़ आपको और आ, हर वीडियो की तरह कि हम आपको लास्ट में कुछ कॉइन्स भी सजेस्ट करेंगे जिन कॉइन्स को आप थोड़े पैसों से लाइक सौ, दो सौ, पाँच सौ रुपये में ख़रीद के तो हज़ारों रुपए कमा सकते हैं आने वाले कुछ दिनों में। तो देर किस बात की, आज के नॉलेज से भरपूर वीकली एनालिसिस का आगाज़ करते हैं। My name is Raheel Nawaz, welcome to Forexustaad.com. तो btc के अगर चार्ट पे मैं आपको लेके चलूँ तो btc के चार्ट पे आपको नज़र आ रहा है कि एक बड़ी कैंडल बनी है, एक बड़ी कैंडल बनी है। क्या आप लोगों को इसकी वजह मालूम है कि ये एक बड़ी कैंडल क्यों बनी है? मतलब कि सत्ताईस हज़ार दो सौ आलमोस्ट का हाई लगा इस कैंडल में और अगले ही लम्हे इसी कैंडल ने छब्बीस हज़ार छः सौ का लो लगाया और फिर मार्केट जो है वो सेंटर में आके क्लोज हुई। क्या आपको वजह पता है? अगर पता है तो कमेंट में बताएं, मैं आपको बताऊंगा वीडियो के एंड में और वीडियो के आगे चल के। अच्छा जी, अब हम आगे चलते हैं और सबसे पहले हम आपको पता ही है कि हम मंथली से स्टार्ट करते हैं अपने crypto के वीकली एनालिसिस। सो btc के चार्ट को देखते हैं मंथली पॉइंट ऑफ व्यू से।
और मैं चार्ट को थोड़ा नेक्ड करता हूँ। और सबसे पहला जो एविडेंस था, आ, सबसे मैंने क्यों कहा, मैंने ये बात क्यों कही कि भाई crypto की मार्केट आने वाले दिनों में क्रैश करेगी, उसकी वजह ये थी कि मंथली में ये स्पिनिंग टॉप का बन जाना, जो मंथली में थर्टी थाउजेंड की प्राइस के ऊपर दी मंथ ऑफ अप्रैल के अंदर यहाँ पे आपको एक स्पिनिंग टॉप नज़र आ रहा है, विच इज़ इंडिकेटिंग अस कि आने वाले दिनों में मार्केट में एक छोटा सा क्रैश आ सकता है। इसकी एक टेक्निकल रीज़न मैं आपको बता रहा हूँ, दूसरी फंडामेंटल रीज़न है और तीसरी सेंटीमेंट की है, तीनों मैं आपको बताऊंगा इंशाल्लाह। तो दो बाकी बताता हूँ आपको थोड़ी देर में। तो सबसे पहले एक टेक्निकल की रीज़न आ गई कि एक मार्केट ने छोटा सा स्पिनिंग टॉप बनाया था in the month of April, और उसके बाद मई में मार्केट जो है आ, गिरी और मार्केट में काफ़ी ज़्यादा गिरावट का शिकार रही। अगर हम बात करें मंथ ऑफ वीकली चार्ट की, सॉरी अगर हम बात करें वीकली चार्ट की, तो वीकली चार्ट में आपको नज़र आ रहा है कि मार्केट ये देखें तीन चार इकट्ठी डोजीज क्रिएट की हैं मार्केट ने, विच इज़ साइन के मार्केट मज़ीद अप नहीं जाना चाह रही इस डोजी के बाद। तो इस डोजी के बाद अब वो साइड वे करना स्टार्ट हो गई है मार्केट, और अब एक स्लाइड डाउन, एक अगर आप ट्रेंड लाइन भी खींच लेंगे तो आपको नजर आएगा मार्केट एक स्लाइड डाउन की तरफ आ रही है, एक रेजिस्टेंस, डाउनवर्ड रेजिस्टेंस को फॉलो करते हुए। तो ये मार्केट वीकली में हमें काफ़ी ज़्यादा बेरिश नज़र आ रही है। अब जो असल स्टोरी है वो ये है कि भाई आज 21 तारीख हो गई है या 20 तारीख हो गई है, जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ 20 तारीख को, आ, टोटल 11 दिन रह गए मंथली कैंडल क्लोज होने में, और कोई एक दिन बचा है वीकली कैंडल क्लोज होने में, और उसके बाद अब डेली के ऊपर आ जाते हैं। अब अगर वीकली में एक दिन बचा है और मंथली में 11 दिन बचे हैं तो डैट मीन कि अब मंथ के एंड में हम दाखिल हो चुके हैं, और अब मंथ के एंड में कैंडल्स जो हैं वो उस तरफ मूव करती हैं जिस तरफ उनको मूव करना है। लाइक वो उस तरफ मूव करती हैं जिस तरफ उनका ट्रेंड होता है। तो ट्रेंड इज़ योर फ्रेंड. तो वो डाउनवर्ड अगर आ रही है तो डैट मीन के लॉन्ग टर्म थोड़ा सिनेरियो में वो लॉन्ग टर्म ही जाना चाह रही है। एनी हो, अगर हम डेली के चार्ट को देखें तो डेली के चार्ट में आपको नज़र आएगा कि कल के दिन में, स्पेशली मैं कल के दिन की बात करना चाहूँगा, क्योंकि जो जो मैंने कहा था ना कि crypto की मार्केट क्रैश करेगी, डंप हो जाएगा, वो मैंने कल के दिन के लिए ही कहा था। और कल के दिन में क्या है ख़ास बात थी, वो ये थी कि कल के दिन में फेडरल रिजर्व की मीटिंग थी रेट हाइक को लेके। 14 जून को जो रेट हाइक होने वाला है उससे रिलेटेड, और अगर 14 जून को रेट हाइक हो जाएगा तो जाहिर है डॉलर अप जाएगा और गोल्ड या btc नीचे आएगा। लेकिन अगर आप देखें तो हुआ क्या एक्चुअली, कल ये परसेंटेज थी चालीस परसेंट, बयालीस परसेंट तक गया ये रेट हाइकिंग का जो परसेंटेज है। जितने भी स्पीकर्स थे उनके बात कर रहे थे, विलियम था, बोमैन था और बाकी जितने भी स्पीकर्स थे उन्होंने ये बात की कि हम रेट हाइक करेंगे और हमें रेट हाइक करना चाहिए, अभी महंगाई बहुत ज़्यादा वगैरह वगैरह वगैरह। लेकिन हुआ क्या, जब पॉल की बारी आई जो कि फेडरल चेयर चेयरमैन है फेडरल रिजर्व बैंक का, जब उसकी बारी आई तो उसने कहा कि नहीं, हम लोग रेट हाइक नहीं करने जा रहे। और ये दोबारा जो परसेंटेज तकरीबन आलमोस्ट फिफ्टी एट परसेंट तक रह चुकी हुई थी परसेंटेज, वो तो दोबारा एटी टू परसेंट तक आ गई है। और अब देखें कि नो चेंज, that mean कि अब वो रेट हाइक नहीं करना चाह रहे और वो रेट कट भी नहीं करना चाह रहे और वो करेंसी को स्टेबल रखना चाह रहे हैं, रेट को स्टेबल रखना चाह रहे हैं, जो कि पाँच अशारिया सिफर सिफर या पाँच अशारिया पच्चीस को होगा। और ये रिज़ल्ट आएंगे चौदह जून को। तो अभी भी चौदह दिन जून को मतलब पंद्रह दिन पड़े हुए हैं, अभी बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट हो सकती है। तो इस डेवलपमेंट की वजह से हमने कहा था कि crypto मार्केट क्रैश करेगी। अब ये जो वन आवर की कैंडल मैं आपको दिखा रहा था कि इतनी बड़ी मूव हुई है और मार्केट ने इतना बड़ा हाई और लो लगाया है केवल एक ही घंटे में, वो बाबा जी की स्पीक थी, विलियम फेड चेयर पोल की स्पीक की वजह से। और जब स्पीच स्टार्ट हुई तो मार्केट नीचे गिरी, और जब उसने कहा कि हम नहीं रेट हाइक करने वाले तो मार्केट ऊपर गई और वापस आके नीचे क्लोज हो गई। तो that is the story behind this candle. I hope आप लोगों ने भी ठीक ही लिखा होगा, क्योंकि जो हमारी अल्हम्दुलिल्लाह शुमा अल्हम्दुलिल्लाह स्ट्रीमिंग को वॉच कर रहे हैं रेगुलरली, उनको पता चल ही गया फेड चेयर टूल के बारे में। एनी हो, अगर हम आए अब डेली के चार्ट के ऊपर, तो डेली के चार्ट के ऊपर यार हमें ना मार्केट चौबीस हज़ार, मार्केट तेईस हज़ार पे रिट्रेसमेंट लेती हुई दिख रही है, और हम ये चाहते हैं कि मार्केट इतना रिट्रेस ले उसके बाद ही जाके आ, कुछ देखेंगे। और अगर हम छोटी सी एक फैबो ड्रॉ कर लेते हैं आ, डेली के चार्ट के ऊपर, मैं अपने इसके हाई के यानी कि सत्तर हज़ार के हाई के ऊपर से लेता हूँ फैबो, और आलमोस्ट ये जो प्राइस है जो इसका लो है पंद्रह हज़ार, वहाँ पे आता हूँ। तो अगर आप पंद्रह हज़ार के लो को देखते हैं तो एग्जैक्टली मार्केट अभी इन इस टाइम जो तेईस के ऊपर टच किया हुआ है उसने, और अभी तक उसका अठतीस को टच करना और उसके बाद फिफ्टी को टच करना ज़रूरी है। तो तरतालीस हज़ार या फिर मिनिमम इस मार्केट को छत्तीस हज़ार सैंतीस हज़ार के ऊपर आना ही चाहिए, ठीक है। बट राइट नो क्या कंडीशन है कि मार्केट तीस हज़ार से ही वापस आ गई है, तो अभी एक बुल मोमेंटम बाकी है। लेकिन अगर मैं बात करूं तो मार्केट कितना नीचे आ सकती है? तो मुझे लगता है कि मार्केट जो है वो चौबीस हज़ार के लेवल को टच कर सकती है और चौबीस हज़ार के लेवल से मार्केट दोबारा अपवर्ड मूव करना शुरू करेगी। तो चौबीस हज़ार के लेवल का वेट कर लेते हैं और अगर नहीं वेट करना तो ये भी एक बड़ा अच्छा इस वीक को क्लोज होने दें और उस अगले वीक में कोई कोई पैटर्न बनता है तो ये भी बड़ा अच्छा प्राइस रहेगा पच्चीस हज़ार के करीब करीब आपको इसको बाय करने के लिए। अगर हम देखें आने वाले दिनों में तो btc को मज़ीद अप साइड पे भी देख सकते हैं। तो एक शॉर्ट सी शार्प सी करेक्शन थी जो कि crypto की मार्केट लेना चाह रही है, यानी कि btc. अगर हम crypto की मार्केट का नाम ले रहे हैं या btc का नाम ले रहे हैं तो बात एक ही है, ठीक है जी। सो आने वाले दिनों में मैं इसको बाय करना चाह रहा हूँ फ्रॉम पच्चीस हज़ार, फ्रॉम चौबीस हज़ार पाँच सौ वगैरह वगैरह वगैरह। तो आपको जिस लेवल से भी ये हम, हम मैंने आपको ऑलरेडी ये मैंने आज नहीं ड्रॉ किया ये पेंडिंग ऑर्डर आपके सामने, ये मैंने आपको पिछली से पिछली वीडियो में ड्रॉ करके दिया था ये पेंडिंग ऑर्डर, अगर आपको याद हो या ना याद हो। तो अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह मार्केट खिंची चली आ रही है हमारे बाय लिमिट के पेंडिंग ऑर्डर की तरफ। और मैंने अथीरियम के अंदर भी अपने बाय लिमिट के ऑर्डर लगा रखे हैं। अथीरियम का मैं सोलह सौ से बाहर हूँ, पंद्रह सौ से बाहर हूँ, चौदह सौ से बाहर हूँ, तो अथीरियम का तो मैं बड़ा शदाई हूँ। और आने वाले दिनों में देख रहा हूँ कि अथीरियम मज़ीद थोड़ा सा अपवर्ड मूव करेगा, लेकिन अल्लाह करे जी कि ये सोलह सौ पंद्रह सौ के ऊपर आ जाए और हमारी को बड़ी लौटें जो हैं वो वो हिट हो जाएँ और फिर हम भी अथीरियम से पैसा कमा लें कुछ, ठीक है। तो ये है। उसके बाद एक कॉइन मार्केट कैप है, एक वेबसाइट, उसको लाजमी आप फॉलो किया करें। और एक दो और वेबसाइट है जो मैं आपके आने वाले दिनों में शेयर करूँगा। अगर आप देखें तो मार्केट में ज़्यादातर जो रुझान है वो मिक्स ही है, थोड़ा लाल थोड़ा सब्ज़, थोड़ा लाल थोड़ा सब्ज़। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह ये है कि ये जो पोल की स्पीच थी उसकी वजह से लोग थोड़ा सा कंफ्यूज हैं। एनी how हम चलते हैं वापस। और ट्रेंडिंग कॉइन के अंदर कोई अच्छे कॉइन नहीं है सिवाय एक कॉइन जो मैं पिछले तीन वीक थे आपको बताता जा रहा हूँ कि इसको बाय लाजमी करो, ये पोर्टफोलियो में होना ही चाहिए। कॉइन है सुई कॉइन, और सुई कॉइन अगर आपने बाय नहीं किया तो आप इसको कंसीडर कर सकते हैं। एक और बड़ी ज़बरदस्त एडिशन है कि ये दो दो कॉइन हैं, एक ये वाला कॉइन पिक्स पिप एंड एक ये, ये दोनों कॉइन ही ख़रीदने के लायक हैं कि इनको आप, इनकी औकात ये है कि आप इनको दो तीन डॉलर से ज़्यादा नहीं ख़रीद सकते। इनको दो तीन डॉलर में आपको मिलियंस ऑफ कॉइन मिल जाएंगे, बस बहुत है, इससे ज़्यादा ना ख़रीदिएगा। तो ये रिसेंटली एडेड कॉइन होते हैं, इनमें छक्का लगने के भी ज़्यादा चांसेस होते हैं क्योंकि इसको आर्टिफिशियली पंप किया जाता है बाय इन्वेस्टर। वो अपने पैसे लगा के, वो अपने पैसे जितने भी पैसे आ रहे होते हैं उनको ट्रेड करके वो उसको पंप करते हैं, तो उसको ऊपर वाली साइड पे, अप साइड पे मूव करने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। सो इस तरह के कॉइन्स को भी आप बाय कर सकते हैं और इस तरह के कॉइन्स के अंदर भी आप शॉर्ट टर्म थोड़ा सा रिस्क ले सकते हैं, लेकिन याद रखें जैसे ही पंप लगे अपनी अमाउंट विड्रा कर लिया करें हमेशा, चाहे वो दस डॉलर की हो चाहे पचास डॉलर की हो, ज़्यादा लालच ना किया करें, लालच बुरी बला। ट्रॉन की बात करें तो ट्रॉन भी अप जा रहा है, आडा कॉइन जो है वो वीक हो रहा है। इसके अलावा अगर बात करें पोलका डॉट, मैटिक, सोलोना, तो सारे कॉइन्स ही आलमोस्ट जो हैं। इसके अलावा एक शिबा इनो कॉइन भी है, ये भी नेगेटिव में ही है। और अगर हमने जितने भी कॉइन्स दिए हुए हैं, लिंक कॉइन है और यूनिस्वैप है, यूनिस्वैप ने अच्छा मूव किया इस दफ़ा, और इथीरियम क्लासिक अच्छा मूव कर रहा है। आ, ये ये बारह परसेंट सॉरी टू परसेंट इसने भी अपवर्ड मूव किया। एक कॉइन और आपको बाय करवाना था, ये ये बत्तीस नंबर पे आ रहा है ये कॉइन। गो के ये कॉइन इसलिए आपको बाय नहीं करवाया गया क्योंकि ये कॉइन थोड़ा सा महंगा है, लिटिल बिट महंगा, दो डॉलर का है। तो ये L D O coin, Lido DAO, ये कॉइन आप ज़रूर बाय कर लीजिएगा। ये एक चाइनीज़ कॉइन है, इसकी परफॉर्मेंस ग्यारह परसेंट इसने, ग्यारह बारह परसेंट इसने लास्ट वीक में अप मारा है। तो ये एक अच्छा कॉइन है, इसको भी आप आपके पोर्टफोलियो में थोड़ा सा होना ही चाहिए। बाकी आ, मुझे कमेंट में अपनी राय बताएं कौन से और कॉइन्स हैं जिनके ऊपर आप बात सुनना चाह रहे हैं, मेरे से एनालिसिस देखना चाह रहे हैं। आ, अगले वीक में आपके साथ एक ट्रिक शेयर करूंगा कि कैसे मैं फोरकास्ट हासिल करता हूं कि आने वाले दिनों में मार्केट ने क्रैश करना है या नहीं, वो आपके साथ ट्रिक शेयर करूंगा। और कुछ कॉइन्स नए लेके आ रहा हूं आपके लिए, और एक बड़ा मज़ेदार मेहमान भी बुला रहा हूं मैं अपनी crypto की पॉडकास्ट के लिए। सो here we go, मुझे इजाज़त दें। वीडियो कैसी लगी कमेंट में अपनी राय दें, लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और दुआ में याद रखें। अगली वीडियो तक के लिए इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम, सी you again.